Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो यहाँ पे डिस्कस करने वाले कि सर आज निफ्टी फॉल करता हुआ क्यों दिखाई दिया, कोई रीजन था और आगे कैसे ट्रेड किया जा सकता है, क्या प्रॉब्लम आ सकती है, एंड बहुत सारे लोगों की क्वेरी से वो पार्ट टू में कवर करेंगे। लेकिन देखो पहले बताना चाहूंगा कि आज एक वीडियो रख दिया है टाटा मोटर्स एंड टीसीएस के बारे में। डेफिनेटली टाटा मोटर्स ऊपर गया तो मैंने सोचा कि थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लूँ करना क्या है, एक बार जाके जरूर चेकआउट कर लेना, ठीक है। फटाफट पॉइंट पे आते हैं। अब देखो dow jones, माफ कीजिएगा, निफ्टी फॉल क्यों किया, तो कि यस्टरडे dow jones 300 पॉइंट गिरा था, ठीक है, गैप अप था कुछ 150 पॉइंट और बाद में 300 पॉइंट फॉल हुआ, तो यहाँ पे 500 पॉइंट की गिरावट थी dow jones में, इसकी वजह से निफ्टी भी गिरा था, ठीक है। कमेंट्री नेगेटिव हुई थी, मैंने आपको बोला था कि इंपॉर्टेंट इवेंट है। अब आज भी यहाँ पे, ठीक है, फेड की कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट स्पीच है, वो मायने करेगा यहाँ पे dow jones कहाँ पे जा सकता है, ठीक है। हालांकि dow jones ने यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश की है, आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। देखो मोटा मोटा अगर मुझसे पूछे भाई क्या हो रहा है मार्केट में, क्या ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, तो देखो स्टील निफ्टी नेगेटिव नहीं हुआ है, समझ रहे हो बातें, मेरे हिसाब से स्टील निफ्टी नेगेटिव नहीं हुआ है। ओके, अब देखो मुझे ये पता कैसे चला, यहां पे सोचो ध्यान से देखना, आ, निफ्टी फॉल कर रहा है, ये सपोर्ट है, ठीक है। अब ये यहां से डबल सपोर्ट लिया है, अब ये डिसाइड करेगा इसको ब्रेकडाउन करना है कि नहीं करना है, ठीक है। अब ये मुझे डबल सपोर्ट जैसा दिखाई दे रहा है, तो यहां पे क्या करेगा पता है, एक दो दिन टाइम स्पेंड करेगा, फिर यहां पे सपोर्ट लेके बाउंस करने की कोशिश करेगा। तो एज पर माय व्यू ये सपोर्ट ब्रेक नहीं होना चाहिए, ठीक है। कौन सा, सत्रह आठ सौ का सपोर्ट, बात समझ रहे हो। तो ऑल इन ऑल मेरे हिसाब से तो ये ब्रेक नहीं होना चाहिए, कल देखेंगे, ठीक है। लेकिन आप क्या कर सकते हैं, कल को ट्रेड आपको करना है तो क्या कर सकते हैं, तो सिंपल सा लॉजिक है, निफ्टी ने प्रीवियस डे का जो लो था वो भी ब्रेक किया, ठीक है। अब अगला सपोर्ट है ये वाली स्विंग, यहां पे आप देख सकते हैं। तो ऑल इन ऑल निफ्टी सत्रह आठ सौ टेस्ट कर सकता है। तो आपको क्या करना है, स्टेबल ओपन होगा, आज का लो टूटेगा तो शॉर्ट करना है, ठीक है। लेकिन एक बात ध्यान में रखना कि शॉर्ट जल्दबाजी में मत करना, बड़ी रेड कैंडल आती है पांच मिनट के अंदर तो शॉर्ट करना, ठीक है। पता है क्यों? क्योंकि निफ्टी रिवर्स भी होने के चांसेस दिखाई दे रहे हैं। देखो समझो बात को, जस्ट एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूं, आपको आज की जो पांच मिनट की कैंडल दिखाई दी ना रेड, कितनी बड़ी स्ट्रांग थी, समझ रहे हो, करीब करीब यहां पे पचास से साठ पॉइंट से ज्यादा बड़ी थी। यह क्लियर दर्शा रहा था कि मैं शायद फॉल करने वाला हूं। ओके, तो ऐसी कोई बड़ी रेड कैंडल दिखाई दी थी, मान लो थोड़ा गैप अप ओपन हो गया लिटिल बिट दस बीस पॉइंट और ये फॉल कर गया, ऐसी रेड कैंडल आई तो फिर शॉर्ट करना चाहते कर सकते हैं।
समझ रहे हो बातें? तो मोटा मोटा आज का लो टूटे तो शॉर्ट कर लेना और सत्रह आठ सौ का टारगेट आपको दिखाई दे सकता है। अब सत्रह आठ सौ से नीचे मत देखना, भले आपको बीस तीस पॉइंट जाता हुआ दिखाई दे, लेकिन ज्यादा मत देखना। मैक्सिमम कितना जा सकता है तो कि सत्रह आठ सौ ही दिखाई दे रहा है मेरे भाई, मुझे तो सत्रह आठ सौ से ज्यादा भी नहीं दिखाई दे रहा। तो हम लोग आगे के लेवल डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। मान लो सत्रह सात सौ अस्सी भी जाता है तो भी मैं ना बोलूंगा कि भाई ज्यादा शॉर्ट मत कर लेना, ठीक है, क्योंकि मुझे यहां से रिवर्सल दिखाई दे रहा है। अब देखो, सोचो ध्यान से, सोचो जो मैं बोल रहा हूं, सोचो ध्यान से। dow jones कितना है? 60 पॉइंट्स। अब ये तो मार्केट जस्ट स्टार्ट हुआ है dow jones का, मान लो यहां से गिर गया तो ठीक है, स्टिल मुझे लग रहा है कि यहां पे निफ्टी का ब्रेकडाउन शायद नहीं होगा, देखेंगे डेफिनेटली, ठीक है, मैं तो भगवान तो हूं नहीं, लेकिन मुझे दिखाई दे रहा है कि शायद नहीं होगा, समझ रहे हो। तो रिटेल इन्वेस्टर को डोंट पैनिक। अगर सर गैप अप ओपन हो गया तो बहुत ज्यादा, मान लो अठारह हज़ार बीस, अठारह हज़ार तीस के आसपास ओपन हुआ या उससे ज्यादा, तो क्या करना है, तो फिर वापस निफ्टी ऊपर चला जाएगा और ये वापस एक अप ट्रेंड स्टार्ट कर सकता है, क्योंकि शॉर्ट कवरिंग हो जाएगी बाद में, ठीक है ना। अठारह हज़ार बीस, अठारह हज़ार तीस के ऊपर जो भी हो शॉर्ट कवरिंग हो जाएगी। ओके, स्टेबल ओपन हुआ तो भी शॉर्ट करना है, गैप डाउन ओपन हुआ तो, तो डेफिनेटली शॉर्ट करना है, ठीक है। गैप डाउन में क्यों? क्योंकि ये सपोर्ट तोड़ेगा। अब हमेशा ध्यान में रखो कि अगर सपोर्ट तोड़ना है तो उसको क्या, उसके पापा को भी गैप डाउन ओपन होना होगा, ठीक है। लेकिन मेरे हिसाब से तो नहीं तोड़ना चाहिए, वापस बोल रहा हूं, dow jones बोलते बोलते सौ पॉइंट चला गया, ठीक है, देखेंगे, लेकिन तोड़ना तो नहीं चाहिए। जिस तरह से आज का बिहेवियर है ये तोड़ना नहीं चाहिए, ये बस पैनिक वाला बिहेवियर है, छोटे बच्चों को निकालने वाला बिहेवियर है, ट्रेडर्स को, रिटेल इन्वेस्टर को एग्जिट करवाने वाला बिहेवियर है, ठीक है। बड़े प्लेयर्स मेरे हिसाब से इसको, ठीक है, मतलब उल्लू बनाना बोलते हैं, मैं गलत वर्ड यूज नहीं कर सकता, लेकिन उल्लू बनाना, ठीक है ना, आपकी लैंग्वेज में आप यूज कर सकते हैं। मुंबई लैंग्वेज में क्या यूज होता है कमेंट में मेंशन कीजिएगा, ओके ना, मुंबई लैंग्वेज में उल्लू बनाना का क्या बोलते हैं। अगला पॉइंट, बैंक निफ्टी। अब देखो, मैं आपको एक, एक बात बोलता हूं, बैंक निफ्टी भी सिमिलर पैटर्न है, फॉल, ये बाउंस बैक, ये फॉल। अब इसको अगर फॉल करना होता, ठीक है, मान लो जस्ट एग्जांपल बैंक निफ्टी को फॉल करना होता तो इतना बड़ा गैप अप ओपन नहीं होता, और होता तो ऊपर जाने की कोशिश नहीं करता, सेम लाइक अ निफ्टी, ठीक है। इसको एक छोटी सी पॉज कैंडल बननी चाहिए थी यहाँ पे और नेक्स्ट डे को कंटिन्यू कर देना चाहिए था। क्या किया इस बंदे ने, सपोर्ट लिया है, मेरे हिसाब से ये सपोर्ट है। क्या करेगा, यहाँ पे टाइम स्पेंड करेगा और फिर यहाँ से एक बेस बना के ऊपर जाने की कोशिश करेगा। ओके, तो ऑल इन ऑल ये सेम चीज़ फोकस करनी है। मान लो आज का लेवल टूटा जस्ट एग्जाम्पल, तो फिर मार्केट कहाँ तक जा सकता है, तो कि 41,500 तक जा सकता है। कहाँ तक जा सकता है, 41,500, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूं ठीक है, मैं आपके सामने ही लिख रहा हूँ वीडियो बनाते बनाते, ओके, आप समझ सकते हैं। तो ऑल इन ऑल आपको क्या करना है, गैप डाउन में शॉर्ट करना है, स्टेबल में आज का लो टूटे तो भी शॉर्ट करना है, गैप अप पे रिवर्स हो जाएगा बैंक निफ्टी। क्यों? Short covering, simple as that. ठीक है सर, शॉर्ट कवरिंग कहां तक हो सकती है अगर गैप अप ओपन हो गया तो? ओके, तो गैप अप ओपन हो गया तो यहाँ पे 42,600 तक यहाँ पे वापस जा सकता है बैंक निफ्टी। बातें समझ में आ रही है? ठीक है, तो आपको क्या करना है, मोटा मोटा थोड़ा वेट कर लेना, पेशेंस रखना। मॉर्निंग की अगर सेलिंग प्रेशर हैवी हुआ, ठीक है, स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर हुआ तो, तो मॉर्निंग में ही शॉर्ट कर लेना, फिर आप यहाँ पे आराम से शॉर्ट कर सकते हैं। लेकिन सेलिंग प्रेशर स्ट्रॉन्ग नहीं हुआ, ठीक है, थोड़ा थोड़ा करके निफ्टी फॉल किया या बैंक निफ्टी फॉल किया तो भाई ये पक्का समझ लेना कि पुल बैक आएगा। ओके, फटाफट यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक है इंडिया बुल्स हाउसिंग। अब देखो इंडिया बुल्स हाउसिंग मेरे हिसाब से यहाँ पे स्टॉक का सपोर्ट है 130, ये 130 तक जाना चाहिए, लेकिन लेवल टूटे देन ओनली शॉर्ट, 136 के नीचे हम लोग शॉर्ट करेंगे। जैसे ही सपोर्ट टूटा 136 का, अ, 135, 134 तक जा सकता है, तो सिर्फ 134 तक के लेवल तक आप यहाँ पे स्टॉक को शॉर्ट करना। Second stock Zydus life sciences. अब देखो मेरे सॉफ्टवेयर ने तो ये बीटीएसटी फ्यूचर्स भी दिया था, बीटीएसटी एंड बीटीएसटी फ्यूचर्स। आपको पता है क्या करना है, ये बहुत अच्छी पैटर्न बनाई है, यहाँ पे एक ब्रेकआउट जैसा दिखाई दे रहा है, लेकिन आर एस आई 80 था तो मैंने व्हाट्सएप मेंबर्स को दिया नहीं ये वाला स्टॉक, ठीक है ना, क्योंकि भाई आर एस आई 80 है, ये गैप डाउन ओपन हो गया तो भाई पूरा फॉल कर लेगा, ठीक है, तो भाई मैं पैनिक नहीं करवाना चाहता। और वैसे भी फ्यूचर्स नेगेटिव मार्केट में लोग फ्यूचर्स पहले पकड़ते हैं, ठीक है, प्रॉफिट करने के लिए, क्योंकि लॉस बड़ा हो जाता है, इसकी वजह से फ्यूचर्स रिकवर करने के लिए फ्यूचर्स पकड़ लेते हैं। अब कल अगर ये सस्टेन किया then only by four fifty nine के ऊपर जाते ही स्टॉक में मोमेंटम आ सकते हैं, स्टॉक यहाँ पे 460, 465 तक जा सकता है, ठीक है, अगर लेवल टूटा तो। तीसरा स्टॉक कल्पतरु पावर। अब देखो बात समझो, मेरे हिसाब से कल्पतरु पावर कल शॉर्ट हो सकता है, भले मार्केट ऊपर जाए, चांसेस है कल्पतरु पावर फॉल करे। क्यों भाई, मेरे सॉफ्टवेयर नहीं दिया था, ठीक है, ये इसने जो इंट्राडे में शॉर्ट किया था दो बज के छह मिनट के आसपास, जनरली पता क्या होता है, उसको पता रहता है कि भाई ये फॉल करने वाला है। जैसे कि बेस्ट एग्जांपल डाबर का, मैंने आपको डाबर दिया था, याद है आप लोगों को, ठीक है, सी यहाँ पे ये वाला, ओके, हमारा सॉफ्टवेयर ने दिया था भाई इंट्राडे कर लेना शॉर्ट, ओके, इंट्राडे में टारगेट तो अचीव नहीं हुआ, तो मेरे को पक्का मालूम था कि नेक्स्ट डे को आएगा, तो नेक्स्ट डे को थोड़ा मार्केट गैप अप था, आई एम श्योर आप लोगों को याद होगा, मंडे को मार्केट गैप अप था तो भी ये बंदा नीचे गया था, गया था कि नहीं गया था, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर खुद बोला है कि भाई शॉर्ट बहुत स्ट्रांग है। कल्पतरु पावर भी स्टॉक में शॉर्ट बहुत स्ट्रांग है, लेकिन हम लोग शॉर्ट तभी करेंगे जब लेवल टूटे। 508 को ब्रेक करते ही स्टॉक को शॉर्ट किया जा सकता है। स्टॉक 507, 506 एंड 504 तक आ सकता है। फोकस करना, वॉच लिस्ट पर रखना, बंदा क्रैकडाउन हो सकता है। चौथा और आखिरी स्टॉक है भारती एयरटेल। अब देखो भारती एयरटेल में क्या फोकस करना है, सपोर्ट पे आ चुका है, अगर सपोर्ट ब्रेक हुआ तो स्टॉक गया नीचे पाताल में, 800 को ब्रेक कर चुका है, 790 के नीचे जाते ही हम लोग शॉर्ट करेंगे। 792, माफ कीजिएगा 782, 782, 781 तक ये स्टॉक जा सकते हैं, तो उसको फोकस करना, वॉच लिस्ट पर रखना, बंदा क्रैकडाउन हो सकता है, ठीक है। कल के लिए चार इंट्राडे स्टॉक है, देखो तीन नेगेटिव साइड पे है, डेफिनेटली I know, एक पॉजिटिव साइड पे, लेकिन मुझे भाई कोई ब्रेकआउट दिखा नहीं, ठीक है, एक ही पॉजिटिव दिखा तो इसकी वजह से मैं एक ही बाइंग साइड दे रहा हूँ। अगर मार्केट गिरा, जस्ट एग्जाम्पल, ठीक है भाई, अगर हुआ तो भाई आपको शॉर्ट भी मिलना चाहिए, ऊपर गया तो शायद जायडस आपको ब्रेकआउट का कंटिन्यू करवा सकता है। ओके, होप आज का वीडियो समझ में होगा, पसंद आया होगा। और भाई हमारी जो सीरीज है डेफिनेटली देख लीजिएगा, शेयर बाजार के शार्क टैंक कैसे बने। सेकेंड ऐसे में स्टॉक दिया था, पार्ट वन जो स्टॉक दिया था भाई वो भी फाट रहा है, अच्छी रिटर्न दे रहा है, उसमें एंट्री मिली थी, सेकंड में शायद नहीं मिली होगी किसी को, भाई जाके जरूर चेकआउट कर लेना। ओके, एंड टेलीग्राम में जाके जुड़ लेना, सर्च करना my StockMarket Funda, and WhatsApp group को ज्वाइन करना है, हमारे लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं या फिर आप मेंबरशिप ले सकते हैं, ठीक है। हमारे लिंक से Demat अकाउंट, उसकी पूरी डिटेल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।